नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक नई शिक्षक भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है, क्योंकि शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आने के साथ ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। जी हाँ, इस नई शिक्षक भर्ती में आप 25/4/2024 से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और यह आवेदन प्रक्रिया 16/5/2024 तक चलेगी, यानी कि 25/4 से 16/5/2024 तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप अभी से वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों, ये जो नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन है ये जारी हुआ है B P S C dot B I H dot N I C dot in और इसी ऑफिशियल वेबसाइट से आपको ऑनलाइन आवेदन भी करना होगा। इसका अगर हम विज्ञापन संख्या की बात करें तो उनतीस बटा दो हज़ार चौबीस ये इसका विज्ञापन संख्या है। याद रखिए, इसी विज्ञापन संख्या में आपको शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन करना है। अब आपके मन में ये भी सवाल होगा कि किस तरह की वैकेंसी है, किस तरह से शिक्षक की वैकेंसी है। तो यहाँ पर दो तरह की वैकेंसी है। एक यहाँ पर माध्यमिक शिक्षकों की भर्ती होगी, उसके रिक्त पदों पर विज्ञापन निकाला गया है। इसके अलावा उच्च माध्यमिक शिक्षकों की भर्ती यहाँ पर होगी। ठीक है, तो माध्यमिक शिक्षकों की और उच्च माध्यमिक दो तरह के शिक्षकों की भर्ती होगी। दोनों के लिए आवेदन प्रक्रिया यहाँ पर शुरू हुई है। इसके लिए अगर हम वेतन की बात करें तो जो वेतन है वो लेवल नाइन का आपको यहाँ पर दोस्तों वेतन मिलने वाला है। और अगर आप माध्यमिक शिक्षक के लिए अर्हता की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि केंद्र अथवा बिहार सरकार द्वारा आयोजित कराए गए जितने भी शिक्षक पात्रता परीक्षा हैं वो आपको उत्तीर्ण होना चाहिए और आपको ग्रेजुएट होना चाहिए बीएड के साथ, तो यहाँ पर आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ का विशेष ध्यान दीजिएगा कि आपकी जो भी न्यूनतम अर्हता है या शिक्षक पात्रता प्रशिक्षण की प्रशिक्षा है वो सभी चीज़ जो है आपका सोलह पाँच दो हज़ार चौबीस तक हर हाल में वो प्राप्त होना चाहिए, निर्गत होना चाहिए। प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट सोलह पाँच दो हज़ार चौबीस तक आपको मिल जाना चाहिए। ठीक है, उम्र सीमा की बात करें तो न्यूनतम पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। एक जनवरी दो हज़ार चौबीस की आपकी आयु गणना होगी। सामान्य कोटि को चालीस वर्ष अधिकतम, पिछड़ा और अत्यंत पिछड़ा को तैंतालीस, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को पैंतालीस, अनारक्षित महिला को तैंतालीस, ये आपको यहाँ पर आयु मिलने वाली है। ठीक है, चयन प्रक्रिया के बारे में भी यहाँ पर बताया गया है कि चयन प्रक्रिया आपकी प्रारंभिक परीक्षा, लिखित परीक्षा और साक्षात्कार के आधार पर आपका चयन होगा। जो आपकी परीक्षा होगी वो एक सौ बीस कुल यहाँ पर प्रश्न होंगे, दो घंटे की परीक्षा होगी, सभी वह विकल्पी एवं वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। फिर यहाँ पर एक सौ बीस के चार भाग होंगे, तीस प्रश्न सामान्य अध्ययन के, तीस प्रश्न गणित के, तीस प्रश्न विवेक प्रशिक्षण के और तीस प्रश्न अंग्रेजी व्याकरण के यहाँ पर रहने वाले हैं। ठीक है, और इसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि जो आपकी मुख्य परीक्षा है वो आपकी दो पालियों में करवाई जाएगी। दो पालियों में एक पाली अंतर्गत सामान्य अध्ययन और दूसरी पाली में विद्यालय में स्वीकृत पद के विषय से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। और उसके अंदर पूरा यहाँ पर सिलेबस बताया गया है कि उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए निम्नलिखित विषय के शिक्षक के लिए चीज़ें पूछी जाएंगी और माध्यमिक के लिए ये विषयों से संबंधित चीज़ें दोस्तों पूछी जाएंगी। उसके अलावा फिर जो परीक्षाएं होंगी वो एक पाली का यहाँ पर तीस प्रतिशत अंक लाना होगा और सत्तर प्रतिशत अंक जो है वो आपके लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय होंगे। ठीक है, तीन सौ अंकों का कुल होगा, तीन घंटे का कुल समय होगा। और ये यहाँ पर कुछ आपका प्रतिशत भी दिया हुआ है, इतना प्रतिशत लाना आपको परीक्षा में अनिवार्य रहेगा। फिर यहाँ पर दोस्तों साक्षात्कार के लिए भी बताया गया, आपको पता ही है कि यहाँ पर TGT PGT के लिए साक्षात्कार भी होता है, तो सौ अंकों का यहाँ पर आपको साक्षात्कार यहाँ पर करवाया जाएगा। और अगर आप इच्छुक हैं आवेदन करने के लिए तो आपको सामान्य वर्ग के लिए छः सौ रुपये देने होंगे, ठीक है। और केवल बिहार राज्य के लिए डेढ़ सौ रुपये अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को, और महिला को भी एक सौ पचास रुपये शुल्क देने होंगे और लगभग लगभग सभी को छः सौ रुपये देने होंगे, दिव्यांग को भी डेढ़ सौ और अन्य सभी को छः सौ रुपये शुल्क देने होंगे। और एक चीज़ याद रखिएगा, अगर आप बाहरी राज्य के हैं तो भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की तिथि हम एक बार आपको पुनः पुनः बता देते हैं, पच्चीस चार से आवेदन शुरू हो चुके हैं, सोलह पाँच दो हज़ार चौबीस तक आवेदन लिए जाएंगे। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसे आप नोट कर लीजिए। इस ऑफिशियल वेबसाइट से आपको आवेदन प्रक्रिया पूर्ण कर लेनी है। अब बात कर लेते हैं रिक्त पदों को लेकर। तो माध्यमिक शिक्षक के लिए कुल इकतालीस रिक्तियां निकाली गई हैं, जिसमें से अनारक्षित को ग्यारह पद दिए गए हैं, ईडब्ल्यूएस को चार पद, अनुसूचित जाति को आठ पद, अनुसूचित जनजाति को एक पद, अत्यंत पिछड़ा को दस पद, पिछड़ा को सात पद, कुल इकतालीस पद यहाँ पर दोस्तों निकाले गए हैं। ठीक है, इसके बाद उच्च माध्यमिक के लिए कुल जो है वो इक्कीस पदों की रिक्तियां निकाली गई हैं, जिसमें से अनारक्षित को छः पद और ईडब्ल्यूएस को दो पद, अनुसूचित जाति को चार पद, अनुसूचित जनजाति को एक पद, अत्यंत पिछड़ा वर्ग को पाँच पद, पिछड़ा वर्ग को इक्कीस तीन पद, तो कुल मिलाकर यहाँ पर इक्कीस पदों पर यह वैकेंसी निकाली गई। तो जो भी इच्छुक उम्मीदवार हैं, जो योग्यता रखते हैं, बाहरी राज्य के हों या बिहार राज्य के हों, आप आवेदन जरूर कर लें। धन्यवाद दोस्तों।